hello guys, तो आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं Quincke's method for magnetic susceptibility, मतलब चुंबकीय सुग्राहिता ज्ञात करने की क्विंक विधि। और इस टाइप से क्वेश्चन एग्जाम में काफी ज्यादा पूछे जाते हैं। हम लोगों ने अभी तक चुंबकीय सुग्राहिता ज्ञात करने की काफी सारी विधियों के बारे में डिस्कस किया हुआ है, तो सारे वीडियोस आपको चैनल में मिल जाएंगे। B S C third year inorganic chemistry का अलग से playlist बना हुआ है जहां पर इस चैप्टर के सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे, तो चेक जरूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक जिसका नाम है quincke's method. तो यहाँ पर सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि किस साइंटिस्ट के द्वारा ये quincke's method दिया गया है। तो अठारह सौ पचासी में क्विंक ने इस मेथड का प्रयोग द्रवों तथा गैसों के लिए किया। मतलब यहाँ पे इस मेथड का यूज उन्होंने लिक्विड और गैस का जो भी magnetic susceptibility है उसे ज्ञात करने के लिए उन्होंने इस मेथड का यूज किया हुआ है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या होता है, सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे जो भी उपकरण है, जो भी इक्विपमेंट है उसके बारे में मैं आप लोगों को बता देती हूँ। Then उसके बाद मैं आप लोगों को इसका जो भी प्रिंसिपल है और जो भी प्रोसीजर है वो मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो यहाँ पे हम लोग देखिए इस टाइप का यू शेप का हम लोग कोई ट्यूब लिए हैं और इस ट्यूब के अंदर हम लोगों ने उस लिक्विड को भरा हुआ है जिसका हमें magnetic susceptibility ज्ञात करना है। मतलब चुंबकीय सुग्राहिता जिस भी लिक्विड का हमें ज्ञात करना है उसे हम लोग इस ट्यूब में भर देते हैं। और यहाँ पे ट्यूब का जो सबसे ऊपरी वाला सिरा होता है उसे हम लोग मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, मतलब चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं। यहाँ पे आ, दो चुंबक हम लोगों ने लिया हुआ है। यहाँ पे देखिए नॉर्थ पोल और साउथ पोल है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में हम लोग इस ट्यूब को रख देते हैं। मतलब यहाँ पे हाई मैग्नेटिक फील्ड है, मतलब प्रबल चुंबकीय क्षेत्र के बीच में हम लोग इस ट्यूब को रख देते हैं। अब हम लोग ये पता करते हैं कि ये जो लिक्विड का जो तल है, मतलब ये जो लिक्विड का जो तल है वो ऊपर आता है कि नीचे आता है। यहाँ पर सबसे पहले तो आप स्क्रीन में एक डायग्राम देख लीजिए। याद कीजिए जब मैंने आप लोगों को आ, पैरा सॉरी प्रतिचुंबकीय पदार्थ के बारे में बताया हुआ था, मतलब डाई मैग्नेटिक सब्सटेंस के बारे में जब मैं आप लोगों को बताई थी, तो उस टाइम मैं आप लोगों को बताई थी कि अगर हम लोग किसी लिक्विड को दो चुंबक के बीच में रखते हैं, मतलब चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं, तो अगर हमारा पदार्थ डाई मैग्नेटिक होगा, मतलब प्रतिचुंबकीय होगा, तो उसका जो तल है वो नीचे आ जाएगा। आप डायग्राम में स्पष्ट रूप से देख सकते हो, जो पदार्थ है उसका तल नीचे आ जाता है। तो नीचे आने का कारण ये है कि जो डाई मैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं वो जो चुंबकीय बल रेखाएं उसे प्रतिकर्षित करते हैं, मतलब वहां पे प्रतिकर्षण होता है, वहां पर वो अट्रैक्ट नहीं करते हैं चुंबकीय बल रेखाओं को, वहां पर वो प्रतिकर्षित करते हैं, जिस वजह से उसका जो तल है वो नीचे की ओर आ जाता है। हालांकि ये सब चीज मैं आप लोगों को पहले ही बता चुकी हूँ। एक और डायग्राम आप स्क्रीन पर देख सकते हो जिसमें मैं आप लोगों को पैरामैग्नेटिक के बारे में बताई थी, मतलब अनुचुंबकीय। तो अनुचुंबकीय में क्या होता था कि अगर हम लोग लिक्विड को किसी मैग्नेटिक फील्ड में रखते थे तो जो लिक्विड का तल है वो ऊपर की ओर उठ जाता था, क्योंकि ये जो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस होते हैं वो चुंबकीय बल रेखाओं को आकर्षित करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। तो अट्रैक्ट करने के कारण जो उनका तल है वो ऊपर की ओर उठ जाता था। मतलब यहाँ पे ये तो सिद्ध हो गया कि जो भी लिक्विड होता है उसका मैग्नेटिक फील्ड में काफी ज्यादा इफेक्ट पड़ता है। अगर हम लोग किसी लिक्विड को मैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो वो उसका तल ऊपर नीचे हो सकता है। तो सेम उसी प्रिंसिपल को हम लोग यहाँ पे फॉलो करेंगे और यहाँ पे हम लोग ये चेक करेंगे कि हमारा पदार्थ का जो magnetic susceptibility magnetic susceptibility है वो कितना है। तो उसी तरीके से हम लोग इस ट्यूब में जो भी लिक्विड का हम लोगों को magnetic susceptibility ज्ञात करना है उसको हम लोग भरेंगे। भर करके हम लोग इसे मैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे जो इसका ऊपरी वाला हिस्सा होगा, और यहाँ पे इसके तल में जो भी परिवर्तन होगा। अब देखिए ये ट्यूब में एक हिसाब से एक स्केल भी लगा होगा, तो स्केल के थ्रू हमें पता चल जाएगा कि जो हमारा लिक्विड का तल है वो कितना नीचे हुआ है, कितना ऊपर हुआ है। तो ये सब चीज जो है वो पता चल जाएगा। तो इसके द्वारा हम लोग magnetic susceptibility जो है वो ज्ञात कर सकते हैं। तो क्विंक ने एक फॉर्मूला वगैरह भी दिया है, वो भी हम आगे डिस्कस करेंगे। तो उस फॉर्मूला में जो भी हमारा वैल्यू आएगा उसको हम लोग जब रखेंगे तो magnetic susceptibility हमारा आसानी से, मतलब चुंबकीय सुग्राहिता आसानी से निकल जाएगा। अच्छे से क्लियर हुआ आप लोगों को? अब चलिए यहाँ पे हम लोग उपकरण के बारे में देखेंगे। नोट्स में लिखिए, जो मैं आप लोगों को बताई हूँ सेम आपको नोट्स में लिखना है। तो एपरेटस देख लीजिए क्या क्या है। इस उपकरण में यू शेप की ट्यूब होती है। इस ट्यूब के ऊपरी हिस्से को स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है। द्रव तल में परिवर्तन को मापने के लिए एक स्केल का भी यूज किया जाता है। मतलब यहाँ पे यू शेप का एक ट्यूब होता है जिसमें हम लोग उस लिक्विड को भरते हैं जिसका हम लोगों को magnetic susceptibility ज्ञात करना होता है, चुंबकीय सुग्राहिता ज्ञात करना होता है। और इस ट्यूब का जो ऊपरी हिस्सा होता है उसको हम लोग चुंबकीय क्षेत्र में रख देते हैं। यहाँ पर स्केल भी लगा होता है जिसके थ्रू द्रव का तल, मतलब जो लिक्विड का जो सरफेस है वो ऊपर नीचे जो भी होगा वो हमको पता चल जाएगा। क्लियर हुआ? अब देखिए इसका प्रोसीजर कैसे होगा, विधि किस विधि से हम लोग इसको करेंगे। चुंबकीय क्षेत्र की अनुपस्थिति में प्रायोगिक द्रव को नली में भर लेते हैं। मतलब यहाँ पे हम लोग इस लिक्विड को तब भरेंगे जब हम लोग इसको मैग्नेटिक फील्ड के एब्सेंस में इसे जो है वो फील करेंगे। मतलब जब चुंबकीय क्षेत्र जब ऑन नहीं हुए रहेगा तो उस वक्त हम लोग ये लिक्विड को भर देंगे और उस टाइम हम लोग इसका सबसे पहले इसका जो भी तल है, जो भी सरफेस है कि जो लिक्विड है वो कहाँ तक यहाँ पर है, उसे हम लोग पहले मेजरमेंट कर लेंगे। उसके बाद हम लोग इसको मैग्नेटिक फील्ड में रख देंगे, मतलब जो भी इसका मैग्नेटिक फील्ड है वो हम स्टार्ट कर देंगे। उसके बाद फिर से हम लोग उसको क्या करेंगे, उसका मेजरमेंट करेंगे। अब चुंबक के ध्रुवों को, ध्रुवों मतलब क्या होता है, पोल होता है, जैसे कि नॉर्थ पोल, साउथ पोल। तो ध्रुवों के मध्य में द्रव तल का प्रेक्षण ले लिया जाता है। प्रेक्षण ले लिया जाता है मतलब उसका जो भी मेजरमेंट करना होता है तल का, उसको हम लोग ले लेते हैं। इसके पश्चात पच्चीस हजार ओस्टर्ड चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न करके, मतलब यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड हम लोग इतना ओस्टर्ड का उत्पन्न करेंगे और तल का पुनः प्रेक्षण लेते हैं और हम देखते हैं कि तल जो है वो ऊपर आया है कि नीचे आया है। स्वाभाविक सी बात है, अगर ऊपर आया तो पैरामैग्नेटिक होगा, नीचे आया तो डायमैग्नेटिक होगा, मतलब ऊपर आया तो अनुचुंबकीय होगा, नीचे आया तो प्रतिचुंबकीय होगा।
दोनों प्रेक्षण का अंतर डेल्टा एच के बराबर आता है। क्लियर हुआ? तो डेल्टा एच का जो भी वैल्यू हमारा निकलेगा, आगे मैं आप लोगों को फॉर्मूला बताऊंगी, उसमें जब हम लोग रख देंगे तो चुंबकीय सुग्राहिता आपका निकल जाएगा। तो सिद्धांत देखिए, प्रिंसिपल क्या प्रिंसिपल यहाँ पे लागू हो, हो रहा है। द्रव के तल पर बल का प्रयोग करने से द्रव तल में परिवर्तन हो जाता है। अब देखिए जो लिक्विड का सरफेस है ऊपर नीचे हो रहा है, कहीं ना कहीं वहां पर फोर्स कार्य कर रहा है, कहीं ना कहीं वहां पर प्रेशर भी कार्य कर रहा है, मतलब बल और दाब, मतलब प्रेशर और फोर्स दोनों वहां पर कार्य कर रहा है। तो यहाँ पे हम लोग प्रेशर और फोर्स दोनों का फॉर्मूला लिखते हैं। तो प्रेशर इक्वल पी इक्वल होगा, पी से आपका हुआ प्रेशर, तो पी इक्वल होगा, इसे हम लोग रो करके बोलते हैं, मतलब फिजिकल सिंबल है ये रो, तो इस तरीके से आप रो का साइन बनाते हो। तो P equal क्या होता है यहाँ पर, rho into G delta H. तो डेल्टा एच क्या होता है, जो दोनों हम लोग जो भी प्रेक्षण लिए होते हैं उसका अंतर है। तो ये प्रेशर इक्वल इतना हुआ, और F equal हम जानते हैं फोर्स इक्वल होता है प्रेशर इंटू एरिया, मतलब P into A। तो P क्या है, प्रेशर है, और A क्या है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल या एरिया, जिसको हम लोग A से लिखे हैं। तो F equal क्या हो जाएगा, P का वैल्यू को हम लोग यहाँ पर रख देंगे P की जगह इंटू A। यहाँ तक क्लियर हुआ। अब हम जानते हैं, दो दो मैं आप लोगों को मेथड बता चुकी हूँ, ये फॉर्मूला तो आप लोगों को अब तक I think याद हो गया होगा। F equal one upon two मतलब half K one minus K two A mu naught H square. तो इस फॉर्मूला के बारे में आप अच्छे से जानते हो। अब हम लोग यहाँ पर F का वैल्यू रख देंगे, जो भी आया हुआ है G delta H into A, जो भी वैल्यू है F का यहाँ पर रख देंगे और इसे एज it is उतार देंगे। अब क्या करेंगे, K one minus K two को हम लोग इधर लाते हैं तो ये क्या हो जाएगा, उधर आ जाएगा, और ये two into rho G delta H, तो ये ए ए कट गया यहाँ पर, और ये जो क्या बचा यहाँ पे म्यू नॉट एच स्क्वायर। अब देखिए काई जी इक्वल क्या होता है, के अपॉन रो। तो काई हम लोग किसके लिए यूज करते हैं, करते हैं magnetic susceptibility के लिए, मतलब चुंबकीय सुग्राहिता के लिए। तो यहाँ पर chi G equal K upon rho होगा। यहाँ पे देखिए chi G minus chi naught chi zero equal two G delta H upon mu naught H square होगा। और यहाँ पे देखिए chi G equal to G delta H upon S H square. तो ये जो फॉर्मूला है जो कि हमें चुंबकीय सुग्राहिता ज्ञात करने में हेल्प कर, कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हमको डेल्टा एच का वैल्यू मिल जाएगा तो इस फॉर्मूला में हम लोग जो भी वैल्यू है उसको रखेंगे, then उसके बाद हम लोगों को जो भी इसका magnetic susceptibility है वो हमें ज्ञात हो जाएगा। तो क्लियर हो गया इस आज का टॉपिक, बहुत ही इजी सा टॉपिक है। तो I hope you guys आज का वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रहा होगा and thank you so much for watching.